Hello everyone, welcome back to my channel, this is Jaya. आज के वीडियो में मैं करने वाली हूँ Rakshabandhan makeup look और ये वाला makeup look ना बहुत ईजी है, हर कोई आसानी से कर सकता है, बहुत सिंपल सा है। तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। तो सबसे पहले आपको क्लिनजिंग, टोनिंग और मॉइस्चराइजिंग कर लेना है। मैंने यहाँ पे मॉइस्चराइजर लगाया, इसके बाद मैं पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दूंगी जिससे मॉइस्चराइजर फेस में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। इसके बाद मैं लगा रही हूँ प्राइमर जो कि सिलिकॉन बेस है। हर स्टेप के बाद ना एक से दो मिनट आपको गैप लेना है जिससे कि जो प्रोडक्ट है अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद मैं कर रही हूँ कंसीलिंग। इसके लिए आप ऑरेंज करेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं या पीच कलर का कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप करेक्टर यूज़ करो तो उसको न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप कंसीलर यूज़ करो ना तो उसके बाद डायरेक्ट फाउंडेशन लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कंसीलर यूज़ किया डार्क कलर का, उसके बाद मैं डायरेक्ट फाउंडेशन लगा रही हूँ और मैंने स्टे क्वर्की का फाउंडेशन लिया है। बहुत थोड़ा थोड़ा सा अमाउंट लेना है, उसको अच्छे से ब्लेंड करते जाना है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो बहुत केकी लगेगा। और ब्लेंड बहुत अच्छे से करना है जिससे पूरे स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। ब्लेंडिंग हमेशा डैम ब्यूटी ब्लेंडर से ही करेंगे, नहीं तो सारा प्रोडक्ट जो है ब्यूटी ब्लेंडर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो ब्यूटी ब्लेंडर डैम करने के बाद ही पूरे फेस का मेकअप कीजिएगा और बहुत अच्छे से बेस सेट कीजिएगा। अगर आपका बेस अच्छे से सेट हो गया ना तो आधा मेकअप आपका वहीं पे हो जाता है, तो बेस बहुत अच्छे से सेट कीजिएगा। उसके बाद मैं कंसीलर लगा रही हूँ। कंसीलर मैंने वहीं वहीं पे लगाया है जहाँ की पे मैंने डार्क कलर का कंसीलर लगाया था, डार्क सर्कल को हाइड करने के लिए या फिर डार्क स्पॉट को हाइड करने के लिए। तो कंसीलर मैंने वहीं अप्लाई किया है, बाकी आईज पे अप्लाई कर रही हूँ मैं। और ये मेरे सेट से एक सेट लाइट कंसीलर है। इसको भी बहुत अच्छे से ब्लेंड करेंगे, सारे हाईलाइटिंग एरिया पे इसको लगा लेंगे और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। लूज़ पाउडर मैंने लिया है यहाँ साइड का और ये बनाना लूज़ पाउडर है जो कि मेरे स्किन में बहुत अच्छे से सूट करता है। तो पूरा बेस अच्छे से सेट हो गया। अगर आपको कॉन्टूरिंग और ब्लश क्रीम करना है तो पहले कॉन्टूरिंग और ब्लश कर लीजिएगा, उसके बाद पाउडर सेटिंग कीजिएगा। लेकिन मुझे यहाँ पे सारे चीज़ पाउडर वाले यूज़ करने, इसलिए मैंने पाउडर सेटिंग कर लिया है। तो अब मैं कर रही हूँ ब्रॉन्जिंग। ब्रॉन्जिंग बहुत हल्का सा कर रही हूँ, बहुत थोड़ा सा कर रही हूँ, क्योंकि कोई पार्टी मेकअप नहीं है, Rakshabandhan makeup look है और बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं होती मुझे, तो बहुत थोड़ा सा कर रही हूँ। उसके बाद मैंने नोज़ को कंटूर किया है, नोज़ को हाईलाइट भी कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ आई शेडो। आई शेडो के लिए मैंने लिया है लैक्मे का eye shadow palette. Transition area पे मैंने लाइट ब्राउन कलर का शेड लगा लिया और बहुत अच्छे से उसको ब्लेंड किया है। उसके बाद मैं कॉर्नर पे लगा रही हूँ ब्लू कलर का आई शेडो और बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है, एक भी लाइन नहीं देखनी चाहिए, ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। मुझे ना यहाँ पे थोड़ा सा कट क्रीज वाला लुक चाहिए तो बहुत अंदर तक ब्लेंड नहीं करूँगी क्योंकि मुझे कंसीलर अप्लाई करना है। तो मैं हाफ आई पे कंसीलर अप्लाई करूँगी, उसके ऊपर बहुत लाइट कलर का शेड लेके इसके साथ अच्छे से मिक्स करूँगी। तो यहाँ पे मैं कंसीलर लगा रही हूँ और सिर्फ क्रीज एरिया तक ही लगाऊंगी, उससे ऊपर नहीं लगाना है। और इसको थोड़ा सा ड्राई होने देना है जिससे कि जो भी आप आई शेडो लगाएं वो अच्छे से अप्लाई हो जाए। तो यहाँ पे मैंने लाइट ऑरेंज कलर का लेके उससे अप्लाई कर लिया और उसके बाद अच्छे से मिक्स करूँगी। अप्लाई करने के बाद ना मैं इसे एक मिनट छोड़ दूँगी क्योंकि मैंने नीचे कंसीलर लगाया था।
तो उससे अच्छे से ये सेट हो जाएगा। उसके बाद मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी, फिर आइज़ को हाईलाइट कर लूँगी। उसके बाद मैं बनाऊँगी अपनी जो आईब्रो की शेप है, इसके लिए मैंने लिया इनसाइट का आईब्रो पेंसिल। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से आईब्रो को सेट भी कर देता है और इसके अंदर आपको ब्रश भी मिल जाएगा। उसके बाद मेरे जो हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं उन सबको मैं हाईलाइट कर ले रही हूँ। जहाँ जहाँ पे मैंने मोस्टली कंसीलर लगाया था उन पार्ट्स को मैं हाईलाइट कर रही हूँ। उसके बाद ब्लश लगाऊँगी। ब्लश के लिए मैंने लिया सिवाना का ब्लशर पैलेट, ये बहुत अच्छा है। इसमें हाईलाइटिंग भी मिल जाएगा, कंटूरिंग मिल जाएगा और आपको ब्लश भी मिल जाएगा। नेक्स्ट मैंने लिया है एन वाई का व्हाइट काजल, ये बहुत अच्छा है। आप चाहो तो इसकी जगह ब्लैक काजल भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट मैं लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का आईलाइनर, जो कि स्केच लाइनर है। थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है लगाने में, लेकिन लग जाता है। तो बहुत पसंद नहीं है मुझे ये वाला लाइनर, लेकिन अब लिया है तो मुझे इसे यूज़ करना है। बहुत सिंपल सा लाइनर लगा रही हूँ, बिल्कुल भी विंग नहीं निकालूंगी, सिर्फ आइज़ को डिफाइन करने के लिए यहाँ पे मैंने लाइनर लिया है। स्विस ब्यूटी का ही मैंने मस्कारा लिया और ये मस्कारा बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल मेरा लुक कंप्लीट हो गया। थोड़ा सा नीचे की तरफ भी जहाँ पे मस्कारा लगाया मैंने नीचे की तरफ, उसके नीचे आइज़ पे थोड़ा सा मैं सेम कलर लगा रही हूँ जो कि मैंने आइज़ पे लगाया है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक। तो ये पूरा लुक कंप्लीट हो गया है। आप चाहो तो इसके ऊपर ग्लॉस भी लगा सकते हो, लेकिन ये लुक ऐसे ही मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे और वीडियोज़ के लिए। बाय।